जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। इस समय Allu Arjun की बात ही चल रही है सब जगह पर। ऐसे में उनकी दो साल पुरानी मूवी Ala Vaikunthapurramuloo के लेकर भी चर्चा भी शुरू हुई थी कि उसके हिंदी वर्जन को Release से रोका जा रहा है और जो उस मूवी को हिंदी में डब करके Release करने वाले मनीष शाह, जो कि gold mines से आते हैं, उनको आठ करोड़ रुपए देने की भी पेशकश करी गई थी। इस तरह की खबरें मार्केट में आई थी, जिसको कि बाद में मनीष शाह ने ही झुटला दिया था कि ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन तभी से ही इस मूवी को लेकर एक बज़ क्रिएट हो चुका था और अभी आज से अभी से करीब तीन से चार घंटे पहले जो खबर निकल कर सामने आई है, तरण आदर्श ने भी इसको लेकर ट्वीट करते हुए जानकारी दी है कि Allu Arjun की ये मूवी 26 जनवरी को थिएटर्स में Release की जाएगी हिंदी में डब करके। अब ऑब्वियस सी बात है कि वो अगर थिएटर्स में Release होगी तो थिएटर्स में Release होने के बाद वो किसी ना किसी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर ज़रूर सामने आएगी और अगर वो ओटीटी प्लेटफॉर्म पर सामने आएगी तो इससे सबसे बड़ी जो परेशानी होने वाली है वो होने वाली है bollywood को। अब आप बोलोगे bollywood का कैसे होने वाली है, तो भाई bollywood इस मूवी को ऑफिशियल हिंदी रीमेक में बनाने वाला है, जो कि वो हमेशा से करता आता है, पकी पकाई कहानी उठाओ और रीमेक बना के परोस दो। इसमें एक्टर हैं कार्तिक आर्यन, मूवी का नाम है शहजादा। इसको लेकर भी काफ़ी ज़्यादा आलोचना हो रही है कि आखिर कैसे आप इतनी अच्छी मूवी को इस तरीके से रीमेक बना रहे हो। लेकिन अब जब से ये खबर ब्रेक हुई है कि हिंदी में जो इसकी डबिंग मूवी है वो Release की जा रही है, तो ऐसे में एक जो बात अब लग रही है कि भाई आखिर अगर ये मूवी Release हो जाती है छब्बीस जनवरी को तो इसको थिएटर में जाकर कौन देखेगा, मतलब शहजादा को थिएटर में जाकर देखेगा कौन। इसको लेकर लोगों के ट्विटर पर रिएक्शंस भी सामने आ रहे हैं जो कि काफ़ी मज़ेदार हैं। समझ लेते हैं पूरी बात क्या है, पूरी खबर क्या है, उसके बाद ट्विटर की तरफ भी चलेंगे लोगों के रिएक्शन देखने के लिए। Pushpa The Rise की Release के बाद से ही Allu Arjun लगातार सुर्खियों में बने हुए हैं। उनकी इस फिल्म का धमाका अभी भी जारी है। Pushpa के Release के बाद उनकी फैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। Pushpa की पॉपुलैरिटी को देखते हुए Ala Vaikunthapurramuloo के निर्माताओं ने फिल्म को हिंदी में डब करके Release करने का फैसला किया है। Allu Arjun की सुपरहिट फिल्म का हिंदी वर्जन 26 जनवरी को सिनेमाघरों में Release होगा। अभिनेता की Ala Vaikunthapurramuloo को 2020 में सिनेमाघरों में Release किया गया था और ये एक ब्लॉकबस्टर फिल्म थी। ये फिल्म फिलहाल नेटफ्लिक्स पर स्ट्रीमिंग कर रही है और 2020 में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवीज़ में से एक है। Ala Vaikunthapurramuloo एक कॉमर्शियल एंटरटेनमेंट फिल्म थी जिसका निर्देशन त्रिविक्रम निवासन ने किया है। Allu Arjun की Pushpa धमाकेदार हिट बन गई है, इसलिए निर्माताओं ने Ala Vaikunthapurramuloo को हिंदी में Release करने का फैसला किया है। ट्रेड एनालिस्ट तरण आदर्श ने इसकी जानकारी अपने ट्विटर हैंडल पर दी है। उन्होंने ट्वीट करके लिखा है कि Allu Arjun Pushpa के बाद अब Ala Vaikunthapurramuloo का हिंदी वर्जन 26 जनवरी को सिनेमाघरों में Release करेंगे। फिल्म में तब्बू, जयराम, सुशांत, निवेश पेथुराज, नवदीप और राहुल रामकृष्ण भी महत्वपूर्ण भूमिकाओं में थे। एस थमन ने इस फिल्म के चार्टबस्टर गानों को कंपोज किया था। Ala Vaikunthapurramuloo 2020 में रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर चुकी है। इस फिल्म को 2020 में संक्रांति अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया था। Allu Arjun की Ala Vaikunthapurramuloo ने पहले दिन दुनिया भर में पचासी करोड़ रुपए की कमाई करी थी। फिल्म ने अमेरिका में दो मिलियन डॉलर का टोटल बिजनेस किया था। ऐसे मेकर्स को Ala Vaikunthapurramuloo के बॉक्स ऑफिस पर अच्छा बिजनेस करने की पूरी उम्मीद है। फैंस इस फिल्म के हिंदी वर्जन को लेकर कितना उत्साहित हैं इसका पता फिल्म को Release होने के बाद ही पता चल सकेगा। लेकिन एक बात तो है कि Allu Arjun ने जो बज़ क्रिएट किया है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा होने वाला है।
फिल्म Ala Vaikunthapurramuloo की हिंदी रीमेक इन दिनों फिल्म अभिनेता कार्तिक आर्यन के साथ फिल्म शहजादा के नाम से बन रही है। इस फिल्म से कार्तिक आर्यन को काफ़ी उम्मीदें भी थी। दिलचस्प तथ्य यहाँ पर यह है कि Ala Vaikunthapurramuloo के निर्माता Allu Arjun के पिता अल्लू अरविंद ही हैं और कार्तिक आर्यन के साथ बन रही फिल्म शहजादा के निर्माताओं में भी उनका नाम शामिल है। बीते हफ्ते ये खबर थी कि फिल्म Ala Vaikunthapurramuloo को हिंदी में Release ना करने के लिए इसके हिंदी संस्करण के अधिकार रखने वाले मनीष शाह को 8 करोड़ रुपए मिले हैं, जिसे बाद में उन्होंने गलत बताया था। फिल्म Ala Vaikunthapurramuloo के हिंदी संस्करण को 26 जनवरी को Release करने की तैयारी मनीष शाह ने पूरी कर ली है। मनीष बताते हैं कि वो इस साल कम से कम 10 मेगा बजट दक्षिण भारतीय फिल्में हिंदी में डब करके Release करने वाले हैं। मनीष शाह अरसे से दक्षिण भारतीय फिल्मों को हिंदी में डब करके अपने यूट्यूब चैनल gold mines और सैटेलाइट पर Release करते आ रहे हैं। फिल्म Ala Vaikunthapurramuloo के हिंदी में डब होकर Release होने का असर इसकी रीमेक के तौर पर बन रही फिल्म कार्तिक आर्यन की शहजादे पर भी पड़ सकता है। और सीधे तौर पर बात यह है कि अगर कोई साउथ की मूवी डब में Release हो रही है और उसको ओरिजिनलिटी में आपको देखने को मिल रहा है तो फिर आखिरकार कोई क्यों जाके उसकी रीमेक देखेगा, वो भी bollywood के द्वारा बनाई, क्योंकि bollywood तो रीमेक में भी काफ़ी बार कचरा कर देता है, ये हमने देखा है। तो ऐसे में अब इस बात को लेकर जो एक बज़ क्रिएट हो रहा है वो ट्विटर पर भी देखने के लिए मिल रहा है। तो ज़रा देख लेते हैं ट्विटर की तरफ चल के कि ट्विटर पर इसको लेकर क्या बातें चल रही हैं और कैसा लोग इसको लेकर रिएक्शन दे रहे हैं, क्योंकि आप यकीन मानिए ये साउथ इंडियन सिनेमा के लिए एक बहुत बड़ी बात है कि इस पैमाने पर मूवी Release हो रही है और उसको लेकर बज़ इतना क्रिएट हो रहा है, वो भी 2 साल पुरानी मूवी के लेकर। क्योंकि अगर ऐसा होने लगा तो ऑब्वियस सी बात है bollywood का एक तो जो उनका ज़रिया था कि भाई रीमेक बनाते चलो, काम करते चलो, वो तो ख़त्म हो ही जाएगा। तो तरण आदर्श ने ट्वीट करते हुए बताया कि Allu Arjun after Pushpa now Hindi dubbed version of Ala Vaikunthapurramuloo in cinemas after the historic success of Pushpa Hindi. Allu Arjun's much loved and hugely successful Telugu film has been dubbed in Hindi and will release in cinemas. इसके साथ ही इन्होंने ये पोस्टर Release करते हुए बताया कि 26 जनवरी को ये मूवी Release होने वाली है। कई सारे, अ, ट्विटर हैंडल्स हैं जो कि इसको लेकर बात कर रहे हैं, अपनी अपनी बात रख रहे हैं और ये मीडिया हाउसेज ने भी इसको लेकर जानकारी दी। जैसे कुणाल खन्ना लिखते हैं कि Allu Arjun biggest grosser Ala Vaikunthapurramuloo will release in cinemas on 26 January this month, मतलब इस महीने Release होने वाली है। एक भी मीडिया ने भी Allu Arjun को thanks कहते हुए लिखा है कि for listening north fans demands going to release in Hindi in 26 January in theatres only, उत्सव की तैयारी करो। इस तरह से उन्होंने भी ट्वीट करते हुए जानकारी दी है कि भाई ये देखिए ये मूवी Release होने वाली है। इसके आगे एक और ट्वीट में लिखा हुआ है कि Allu, uh, Pushpa and Ala Vaikunthapurramuloo are standing at 25 and 45 positions in highest grossing, मतलब ये सबसे ज़्यादा कमाई वाली मूवीज़ बन रही हैं। एक और ट्वीट में लिखा हुआ है कि डियर Allu Arjun हिंदी फैन उत्सव की तैयारी करो, यहाँ पर मीम शेयर किया गया है। सभी लोग उसी की चर्चा करते हुए दिख रहे हैं। ये देखिए इसने साहिल ने लिखा है फाइनली। इस मूवी का इंतजार काफ़ी लोगों को था। जब मैंने इसके ऊपर अपना लास्ट वीडियो बनाया था तो उसके कमेंट्स में भी लोगों ने यही कहा था कि इसको ही हिंदी में डब किया जाना चाहिए, ना कि इसकी रीमेक बननी चाहिए। विश्व लिखते हैं कि मैं, अ, main scenes climax and songs change चिकांदो Release चेयांदी रे चालू। आ, मेरे को इसका मतलब समझ में नहीं आया, सॉरी।
सिद्धार्थ कन्नन लिखते हैं कि Allu Arjun much loved and highly popular Telugu film has been dubbed in Hindi and following historic success of success of Pushpa Hindi, are you excited? Ibradin GV लिखते हैं कि Ala Vaikunthapurramuloo is being dubbed in Hindi and going to be release. It's being remade as Shehzada and is slated for theatrical release later this year. Allu Allu Arjun Allu Aravind is one of the producers. We need to see how it works. मतलब एक ही मेकर दो अलग अलग जगहों पर एक ही मूवी बना रही है, कैसे काम करने वाला है, इसको लेकर लोगों के बीच में एक कौतूहल का विषय बना हुआ है। देखिए अलग ये काफ़ी सभी लोग उसी के बारे में बात कर रहे हैं। ये देखिए ट्वीट लगातार उसके ऊपर हो रहे हैं। जैसे ये एक मूवी रिव्यूज़ ब्लॉग ने लिखा है कि Hindi version in theatres from 26 January 2022, a perfect enjoyable family entertainer. Akashvani ने लिखा है कि perfect way to utilise the Pushpa craze in Hindi, is it or isn't it? Already being remade in Hindi and now Hindi dubbed version of original releasing in theatres. यार मौका है तो फिर कमाई आखिर कौन नहीं करना चाहेगा, मैं तो यही कहता हूँ। South cinema to Bollywood, Reason behind Ala Vaikunthapurramuloo Hindi theatre release. AVPL dubbing rights was backed by uh, Goldmine Telefilms and later the movie was remaking in Hindi titled Shehzada. Team Shehzada willing to pay 8 crore to not release this film dub in Hindi, OTT और थिएटर, मतलब कहीं भी Release ना हो। हालांकि इस बात को बाद में झुटला दिया गया था। जैसे ये Allu Arjun फैन ने भी ट्वीट किया है कि Hindi dubbed version will release in cinemas on 26 January. सभी लोग उसी की जानकारी देते हुए दिखाई दे रहे हैं और सोशल मीडिया पर खासी पब्लिक है जो कि इसको लेकर बात कर रही है और बता रही है कि भैया देखो ये होने वाला है। स्टीवो लिखते हैं the Hindi dubbed version of Ala Vaikunthapurramuloo will release on 26 January 2022। काफ़ी लोग हैं जो कि इसको लेकर ट्वीट कर रहे हैं। तरण आदर्श का एक और ट्वीट है, the dubbed Hindi version of Ala Vaikunthapurramuloo releases across Indian cinemas on 26 January. अलग अलग ट्वीट्स में बताया गया है कि वही सब चल रहा है। तो Allu Arjun की एक और मूवी शायद रिकॉर्ड तोड़ने के लिए आ रही है और देखना ये होगा कि क्या ये मूवी वैसा ही बज़ क्रिएट कर पाएगी जैसा Pushpa कर पाएगी। क्योंकि कई लोग ये कह रहे हैं कि Pushpa तो मतलब एक अपवाद है, अब ऐसा नहीं होगा, लाकि लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता कि ऐसा कुछ होगा। ये मूवी भी अच्छा रन करेगी। हाँ, ये बात ज़रूरी, कई जगह पर थिएटर सब बंद किए जा चुके हैं तो वैसा शायद रन देखने के लिए ना मिले, लेकिन ये बात ज़रूर है कि इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट शहजादा के ऊपर पड़ेगा जो कि कार्तिक आर्यन की आने वाली मूवी है और bollywood तो वैसे ही सदमे में है, तो अब इसके लिए हम और क्या कर सकते हैं। तो मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत। यदि आप लोगों को कुछ कहना तो कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है।